बच्चों में पेट के कीड़े एक बहुत ही आम समस्या है। भारत सरकार भी इस विषय में कई कार्यक्रम चला रही है जिसमें स्कूल में बच्चों को निशुल्क दवा दी जाती है। तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि बच्चों में पेट के कीड़े के लक्षण क्या हैं। एक माता-पिता कैसे एक अनुमान लगाएंगे कि बच्चे को पेट में कीड़े हो सकते हैं। जो सबसे मुख्य लक्षण है वह है एनोरेक्सिया, यानी भूख ना लगना, बच्चे को कमज़ोरी होना, बच्चे का वज़न ना बढ़ना, बच्चे को उल्टी होना, बच्चे को कॉन्स्टिपेशन रहना, पेट में दर्द रहना, बच्चे का सफ़ेद धीरे धीरे सफ़ेद पड़ना, जो कि पेट में कीड़े जब होते हैं तो वो खून धीरे धीरे पेट से सक करते हैं, वो उनकी डाइट होती है, तो एक एनीमिया धीरे धीरे बच्चे में घर कर जाता है। तो यह सब जो मेन लक्षण हैं यह पेट के कीड़े या intestinal worm इन्फेस्टेशन के मुख्य लक्षण हैं। अब इसका इलाज क्या है? इसका इलाज एक बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही मामूली सा इलाज है और वो है एल्बेंडाजोल। एल्बेंडाजोल की गोली या सिरप बच्चे को देकर हम उसको पेट के कीड़ों से मुक्त कर सकते हैं। अब देखते हैं कि एल्बेंडाजोल कैसे देना है और ये किस किस प्रकार से दी जा सकती है। देखिए, एल्बेंडाजोल हम दो तरीके से दे सकते हैं। एक तो प्रोफाइलैक्सिस बोलते हैं, यानी कीड़े होने से पहले ही हम उसकी बचाव करें। दूसरा होता है ट्रीटमेंट, यानी हमें मालूम है कि बच्चे के पेट में कीड़े हैं और हमें उस कीड़ों को पेट से बाहर निकालना है। तो सबसे पहले आते हैं बचाव या प्रिवेंशन में। प्रिवेंशन के लिए जो स्टैंडर्ड गाइडलाइंस हैं वो हर छः महीने या एक साल में आपको एल्बेंडाजोल एक से दो साल के बच्चों के लिए आपको 200 मिलीग्राम तथा दो साल से ऊपर के बच्चों के लिए 400 मिलीग्राम सिर्फ एक बार हर छः महीने में दवा या सिरप देनी होती है। ट्रीटमेंट के लिए अलग-अलग प्रोटोकॉल है, उसके लिए यह ज़रूरी है कि आप अपने पीडियाट्रिशियन से संपर्क करें। सबसे पहले डायग्नोसिस बनाए बनाई जाएगी कि बच्चे को सही में पेट में कीड़े हैं कि नहीं। कुछ उसके स्टूल की जांच होगी जिसमें कीड़े के अंडे वगैरह आएंगे। उसके बाद ही वह दो डोज लेनी है, तीन डोज लेनी है, क्या फ्रीक्वेंसी होगी, कितनी डोज होगी, वह बीमारी की तीव्रता या सीवियरिटी के हिसाब से आपका पीडियाट्रिशियन डिसाइड करेगा। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इसको शेयर करें, वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम रखें आपका ख्याल।